नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार के इस युट्यूब चॅनेल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। गर्भावस्था में शिशु के पोषण के लिए माँ का आहार एकमात्र सोर्स होता है, इसीलिए गर्भवती का आहार पोषक तत्वों से युक्त होना चाहिए। गर्भवती को अपने आहार का विशेष रूप से ध्यान देना जरूरी होता है और इसीलिए उसे अपने आहार में कुछ खास चीज़ों को खाने में इस्तेमाल करना चाहिए। ऐसे ही कुछ बात है ragi, जिसे नाचनी भी कहा जाता है। चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे क्या गर्भावस्था में ragi आप खा सकती है तथा गर्भावस्था में ragi खाने के क्या अद्भुत फायदे आपको मिल सकते हैं, ragi को खाने में कैसे इस्तेमाल आप कर सकती है। आइए जानते हैं ragi के बारे में सब कुछ। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिए। Ragi एक अनाज का प्रकार है जिसे कुछ लोग नाचनी या फिंगर मिलेट्स भी कहते हैं। Ragi लाल रंग का होता है। यह अनाज कई पोषक तत्वों का खजाना है। Ragi कैल्शियम, आयरन, प्रोटीन से भरपूर होता है और यह ग्लूटेन फ्री भी होता है, इसीलिए गेहूं के विकल्प में आप ragi खा सकती है। अब सवाल है, गर्भावस्था में क्या आप ragi खा सकती है? जी हाँ, बिल्कुल, आप आपके गर्भावस्था में ragi खा सकती है। इसका सेवन गर्भावस्था में सुरक्षित माना गया है। इनफैक्ट यदि ragi आप गर्भावस्था में खाती है तो इसके सेवन से आपके स्वास्थ्य तथा आपके शिशु के स्वास्थ्य के लिए भी यह फायदेमंद सिद्ध होता है। इतना ही नहीं, आफ्टर डिलीवरी मिल्क बढ़ाने के लिए, ब्रेस्ट मिल्क का सिक्रीशन अच्छे से होने के लिए भी ragi बेनिफिशियल होती है। आइए जानते हैं ragi में कौन से कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं। 100 ग्राम ragi में अप्रॉक्सीमेटली 5 टू 8% प्रोटीन होता है, लगभग 65 टू 75% कार्बोहाइड्रेट होता है तथा 15 टू 20% डाइटरी फाइबर से भरपूर होता है ragi. सबसे ज़्यादा 344 मिलीग्राम कैल्शियम ragi में पाया जाता है। इतना ही नहीं, ragi मिनरल्स से भी भरपूर होता है। 3.5% मिनरल्स ragi में पाए जाते हैं। Ragi में विटामिन सी, विटामिन बी और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर ragi होती है। चलिए अब जानते हैं गर्भावस्था में यदि आप ragi का सेवन करती है तो इसके क्या benefits आपको मिलते हैं। नंबर 1, ragi में फाइबर्स की मात्रा अधिक होती है। Ragi फाइबर से भरपूर होती है और इसीलिए जब गर्भवती इसका सेवन करती है तो उसे कॉन्स्टिपेशन की समस्या नहीं होती है। जो आप खाना खाते हैं, ragi खाने को पचाने में भी फायदेमंद हो सकती है, इसीलिए ragi की एक रोटी का सेवन गर्भवती अवश्य कर सकती है।
नंबर दो, ragi कैल्शियम से भरपूर होता है। गर्भावस्था में गर्भ में पल रहे शिशु के सही विकास के लिए कैल्शियम बहुत ज़रूरी होता है, इसीलिए गर्भवती के शरीर में कैल्शियम की मात्रा अच्छे से बनी रहे, इसके लिए आपको ragi का सेवन ज़रूर करना चाहिए। तीसरा बेनिफिट जो ragi का सेवन करने से मिलता है वह है गर्भावस्था में जेस्टेशनल डायबिटीज़ का खतरा ज़्यादा होता है और यदि आपको डायबिटीज़ की शिकायत है तो आपके लिए ragi एक उत्तम ऑप्शन है गेहूं के लिए। गेहूं के बदले आप ragi की रोटी भी खा सकती है। Ragi ग्लूटेन फ्री होता है, इसीलिए ragi का सेवन करने से डायबिटीज़ कंट्रोल में रहती है और ब्लड शुगर लेवल भी नॉर्मल रहती है। चौथा बेनिफिट है ragi में प्रोटीन्स के तत्व मौजूद होते हैं, इसीलिए शिशु के सेल्स अच्छे से विकसित होने में ragi मददगार साबित होता है। नेक्स्ट बेनिफिट है ragi का सेवन करने से एनीमिया की शिकायत भी नहीं होगी। प्रेगनेंसी में हीमोग्लोबिन कम होना कॉमनली देखा जाता है, इसीलिए आप आहार में आयरन से भरपूर ragi का सेवन कर सकती है। Ragi में प्राकृतिक आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट बेनिफिट, ragi में अमाइनो एसिड होता है, जिससे नींद न आने की समस्या को दूर करने में मदद मिलती है। सातवां बेनिफिट, ragi में मौजूद फाइबर्स के कारण आपकी पचन क्षमता अच्छी रहती है, आपको कब्ज की शिकायत नहीं होगी और आपका वजन भी नियंत्रित रखने में ragi कारगर साबित होता है। आइए अब जानते हैं ragi का इस्तेमाल आप कैसे कर सकती हैं आपके आहार में। आप ragi का सेवन खिचड़ी, ragi की इडली, डोसा तथा ragi की रोटी बनाकर भी खा सकती है। Ragi की खिचड़ी कैसे बनानी है, उसकी इडली कैसे बनती है, उसके लड्डू कैसे बनते हैं, इनकी ढेर सारी रेसिपीज आप यूट्यूब पर देख सकती है। लेकिन अधिक मात्रा में कोई भी चीज़ खाने से फायदे की जगह नुकसान भी हो सकता है, इसीलिए लिमिटेड मात्रा में आपको ragi का सेवन करना चाहिए। तो इस तरह से ragi का बेनिफिट लेने के लिए आपको नियमित ragi का सेवन ज़रूर करना है। इसके अलावा और आपके आहार में क्या-क्या खाना है, यदि आप जानना चाहती हैं आपका प्रॉपर डाइट कैसा हो, तो आप ज्वाइन कर सकती है संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप, जिसमें आपके डाइट पे काम किया जाता है और आपका डाइट चार्ट बना के उसे आप फॉलो करती है थ्रू आउट नाइन मंथ, जिससे आप और आपका गर्भस्थ शिशु बनता है हेल्दी। यदि आप ज्वाइन करना चाहती है संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहां पे जाके डाउनलोड कीजिए संजीवन गर्भ संस्कार ऐप और बनिए extraordinary mom of extraordinary baby. तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय कीजिए pregnancy का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।